स्टॉकबीज में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं VWAP की। काफ़ी पॉपुलर इंडिकेटर है अगर हम बात करें इंट्राडे के लिए। इंट्राडे में काफ़ी यूज़फुल है अगर इसको अच्छे से इस्तेमाल किया जाए। और जो स्टॉक्स होते हैं वो भी चुनना बहुत ज़रूरी है, किसमें आपको यूज़ कर सकते हो। सभी स्टॉक में आप करने जाओगे तो आपको नुकसान भी हो सकता है ये। तो आज हम देखेंगे ये कौन से स्टॉक्स हैं जिसमें VWAP लगा पाएंगे, कैसे लगाना है, कैसे स्टॉक चुनना है, वो सब हम डिस्कस करेंगे। और ये VWAP होता क्या है, कैसे यूज़ करना है, वो भी हम देखने वाले हैं। तो वीडियो का आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको स्टॉक्स भी मिलने वाले हैं ऑलरेडी जो मैंने सिलेक्ट किए हुए हैं, जिसमें मैंने VWAP लगा के पैसे बनाए हुए हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं हम। तो अगर हम इसकी बात करें कैलकुलेशन की, तो बिल्कुल इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको कैलकुलेट करने का कभी मन करे तो ये स्टेप दिए हुए यहाँ पे तीन स्टेप में आप इसको आराम से एक्सेल में बनाइए और देखिए, टेस्ट कीजिए कि ये सही से काम कर रहे हैं कि नहीं। वैसे बट हमारा काम ये नहीं है कि क्या इसकी कैलकुलेशन देखना कि क्या करना, हमारे पास तो ऑलरेडी कैलकुलेटेड रहता है, डायरेक्ट हमें इंडिकेटर लगाना होता है, पैसे बनाना होता है। तो इसमें हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो हम डायरेक्ट चलते हैं इसके कंपोनेंट्स में, समझते हैं कि कौन कौन से चीज़ें ज़रूरी होते हैं VWAP के लिए। तो हम कंपोनेंट्स की बात करें तो सबसे पहले टाइम फ्रेम, कौन सा टाइम फ्रेम हमें रखना होता है कि हमें पाँच मिनट का कि पंद्रह मिनट का कि आधे घंटे का, वो समझना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा VWAP लाइन, ऑफकोर्स सबसे ज़रूरी VWAP लाइन ही है अगर हम VWAP indicator यूज़ कर रहे हैं। MACD और कैंडल स्टिक, MACD और कैंडल स्टिक इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि सिर्फ कभी भी एक इंडिकेटर से आप जाओगे ट्रेड करने तो आप फंस सकते हो, या फिर खरीदते टाइम या फिर बेचते टाइम आप बिल्कुल फंस सकते हो। तो आपको MACD और कैंडल स्टिक दोनों पता होने चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी हुई है, काफ़ी अच्छी वीडियोस आप जाके देख सकते हो इस वीडियो के बाद। कैंडल स्टिक तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, Multiple candlestick और Single candlestick दोनों के दिए हुए वीडियो जाके आप देख सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं सीधा अब VWAP को। VWAP कैसे यूज़ करना है, क्या टाइम फ्रेम रहेगा। मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट का लगाया हुआ है, आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे। तो पंद्रह मिनट का ही क्यों लगाया है, क्योंकि जब मार्केट थोड़ा सा स्टेबल रहता है, जैसे अभी है कि अभी काफ़ी स्टेबल हो गया है, जैसे आप निफ्टी में देखते हो कोई बहुत बड़ा मूव नहीं आता है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट की मूव आ रही है तो वो नॉर्मल मानी जाएगी। मगर जैसा कि आप देख रहे थे जो पिछले दिनों कुछ महीने पहले पहले की कुछ आपको चार सौ से पाँच सौ पॉइंट्स की आपको ऊपर नीचे होते देख रहे थे, तो आप उसमें पंद्रह मिनट के कैंडल नहीं लगा सकते हो, तब आपको लगानी होगी दस मिनट की कैंडल, क्योंकि उस टाइम थोड़े से थोड़े से टाइम में आपको देख रहे हो कि मार्केट कभी एकदम ऊपर कभी एकदम से नीचे। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ देखना है कि ज़्यादा वोलेटाइल रहे तो दस मिनट, नॉर्मल समय में पंद्रह मिनट की लगाना है। तो आप समझते हैं VWAP को यूज़ कैसे करना है। काफ़ी सिंपल इंडिकेटर है यूज़ करने के लिए और काफ़ी प्रॉफिटेबल रहता है इंट्राडे के लिए, जो आजकल सब करना चाहते हैं। अगर आपको VWAP में बाय करना हो VWAP से, तो उसमें करना क्या होता है, जो पहली कंडीशन होती है तो जो कैंडल बनी हुई है अगर इसको ऐसे बीच से काटे तो जितना ये बीच से काटती है उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सिग्नल होता है। अगर यहाँ से ऐसे साइड से काट के चली जाए या फिर ऐसे ऊपर से काटे तो वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। तो पहली तो आपको बात याद रखनी है वो जितना हो सके मिडल से काटे। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, इसने एकदम मिडल से काटी है।
मगर आपको एकदम से अगले कैंडल में अगर ट्रेड ले लेना है, बिल्कुल नहीं, आपको अगले कैंडल में तो बिल्कुल ट्रेड नहीं लेना होता है। वो क्यों नहीं लेना होता है, देखिए आप यहाँ पे अगला कैंडल इसमें बना है लाल कैंडल, मतलब वहाँ से थोड़ा सा ज़रूर हल्का हुआ है। फिर उसके बाद एक और कैंडल बनी है ग्रीन, तो यहाँ पे आपको ट्रेड लेना होता है। तो जैसे पंद्रह मिनट का लगाया तो मतलब ये नाइन फिफ्टीन से नाइन थर्टी वाली कैंडल होगी, उसके बाद ये होगी नाइन थर्टी से फोर्टी फाइव और ये होगी दस बजे। तो आपको ट्रेड लेना होता है दस बजे। दस बजे तक आपको देखना होता है कि इस जो स्टॉक का जो मोमेंटम है आज किस तरफ होगा, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, वो पता आपको एटलीस्ट आपको आधा पौन घंटा में ही पता चलेगा। पहले पंद्रह मिनट में तो काफ़ी ज़्यादा स्टॉक में नॉइज़ होता है, चाहे आप स्टॉक्स में देख लें, इंडेक्स में देखिए, आपको बहुत ज़्यादा नॉइज़ देखने को मिलता है, ऊपर नीचे होता रहता है। तो मार्केट को पहले सेटल होने दीजिए, तब आराम से ट्रेड लीजिए, आपको थोड़ा कंफर्म ट्रेड मिलेगा। वहाँ से जो स्टॉक्स की जो मूवमेंट होती है वो एक साइड जाने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, बट ऐसा नहीं कि कंफर्म ऐसा होगा ही, ज़्यादा चांसेस होते हैं। वो कौन से स्टॉक होंगे जो खुलने के बाद सेटल होने के बाद एक ही तरफ चलते हैं, वो आपको मैं ज़रूर आगे बताने वाला हूँ, तो आप वेट ज़रूर कीजिएगा उसका। तो यहाँ पे आपको जैसे मैंने बताया कि थर्ड कैंडल या फिर दस बजे वहाँ पे आपको ट्रेड लेना है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे ये ऊपर गया, बट होता क्या है जब ये ऊपर जाए तो फिर यहाँ से हमको बेचना कब है। तो बेचने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो मुझे लगता है वो होता है MACD। तो MACD क्योंकि ख़रीदने के लिए तो बहुत सारे आपके पास सिग्नल्स मिल जाते हैं, जैसे मैंने बताया कि आप रुक जाइए दस बजे तक, पहले देख लीजिए मोमेंटम किस साइड जा रहा है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि आपको बाय करने के लिए तो मिल जाता है, मगर जब आपको सेल करने जाते हो तो वहाँ प्रॉब्लम हो जाती है, वहाँ आपको कोई सिग्नल रहता नहीं है। अगर आप देखिए VWAP में एक तो कह सकते हैं कि VWAP की लाइन के आसपास आ जाए तो बेच दीजिए, या फिर आप MACD में देख सकते हैं जब यहाँ पे क्रॉस हो जाए बेरिश क्रॉस ओवर तो यहाँ पे आप आके बेच सकते हो। तो ये फ़ायदा होता है MACD का। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेचते टाइम, खरीदते टाइम भी आप यहाँ पे देख सकते हो, जो मैंने आपको दस बजे बताया, यहाँ पे इसने सिग्नल दिया है खरीदने का, यहाँ पे भी इसने क्रॉस ओवर दिया है। तो ये फ़ायदा होता है MACD का। तो इसलिए MACD अगर आप नहीं जानते हो तो वीडियो पड़ी हुई है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके ज़रूर देखना, काफ़ी अच्छी है, ये इंडिकेटर काफ़ी अच्छा है, वीडियो भी है अच्छी वैसे तो। और इसमें एक और बात, जब आप ख़रीदने जाते हो तो अगर स्टार्टिंग में आपको ऐसी बड़ी कैंडल देखने को मिल जाती है तो वो बहुत ज़्यादा बुलिशनेस की तरफ आपको इशारा करती है कि यहाँ से आप बुलिश हो सकता है। जितनी अच्छी मारा बोजू कैंडल बनती है उतना ट्रेड आपको कंफर्म मिलता है कि यहाँ से ज़रूर ये बुलिश रहेगा आज। अगर हम इसके एक दिन पहले का अगर हम देखें, यहाँ पे जो सत्ताईस तारीख है, जो यहाँ से लेकर यहाँ तक है सत्ताईस तारीख है, यहाँ पे अगर हम VWAP लगाए तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग में इसने बनाई एक छोटी कैंडल, और छोटी कैंडल बनाने के बाद हुआ क्या, देखिए दो घंटे तक ये एक ही रेंज में ट्रेड करता रहा। हालांकि बाद में ट्रेड मिला, बट अब एक ही स्टॉक में अगर आप दो ढाई घंटे बैठे रहोगे तो फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है, ना ही आपका कोई पैसा बनेगा ना ही कुछ। तो छोटी कैंडल बनती है तो इतना अच्छा कन्फर्मेशन नहीं मिलता है, मारा बोजू बने तो काफ़ी बढ़िया रहता है, आपको थोड़ा सा कंफर्म ट्रेड मिल जाता है। तो अब देखते हैं हम लोग कि स्टॉप लॉस कहाँ लगाएं हम लोग। जैसा हो सकता है हमने गलत ट्रेड ले लिया हो, कभी-कभी सेटअप ही ऐसा बन जाता है कि हम ट्रेड तो ले लेते हैं बट वो फिर गलत हो जाता है। यहाँ पे देखिए आप, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखिए स्टार्टिंग में खुला, अच्छा खासा बड़ा सा हमारा बोजू कैंडल बना। उसके बाद दूसरा कैंडल भी हरा बना, फिर तीसरा देख सकते हो नीचे आ गया, नीचे आ गया, चौथा भी। फिर वहाँ पे आप देख रहे हो फिर एक ग्रीन कैंडल बना और उसको बीच में से काटा है VWAP ने। तो कोई भी फिर यहाँ पे तो ट्रेड ले ही लेगा, ट्रेड लिया, फिर आप देख सकते हो नीचे आ गया। तो यहाँ पे हमको स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है समझ लीजिए जी, आपने जो ये फोर्थ वाला कैंडल है यहाँ पे आपने ट्रेड लिया है, तो ये थर्ड वाले कैंडल है ना, तो इसका लो जो होगा वो होगा आपका स्टॉप लॉस। और स्टॉप लॉस मेंटेन करना ज़रूरी होता है, अगर Intraday में कर रहे हो तो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप देख सकते हो अगर आपने इस लेवल पे स्टॉप लॉस लगाया है तो उसके बाद आप देख सकते हो प्राइस क्या गिरा है, हम काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से गिरा देखने को आपको मिल सकता है। तो आपको इस भयंकर लॉस से बचने के लिए स्टॉप लॉस बिल्कुल मेंटेन करके चलना है। जो भी आप खरीद रहे हो, जिस टाइम खरीद रहे हो, उस कैंडल से एक कैंडल जो पीछे होगा उसका जो लो होगा वही आपका स्टॉप लॉस होगा। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। और इसलिए आपको सेकंड कैंडल पर नहीं खरीदना होता है। सेकंड कैंडल पर खरीदने जाओगे तो ये फर्स्ट कैंडल का लो तो बहुत ज़्यादा नीचे होता है, तब तक तो आपका कबाड़ा हो चुका होगा, अच्छा खासा नुकसान हो चुका होगा। तो इसलिए आपको ज़्यादा जल्दी भी नहीं घुसना होता है, मार्केट को सेटल होने दीजिए, आराम से लेंगे ट्रेड, क्या ही दिक्कत है। तो इसके बाद आप देखते हैं हम इसको स्टॉक को चुनना कैसे होता है कि हमें कौन से स्टॉक में हमको VWAP लगाना है और ट्रेड लेना है। तो यहाँ पे मैंने कुछ स्टॉक तो दिए हुए हैं, इस स्टॉक में आप जाके VWAP लगाइए, पहले प्रैक्टिस कीजिए। ऐसा नहीं कि पहले दिन से ट्रेड करने लगिए, पहले दिन प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा नोटिस कीजिए, एक दो दिन देखिए स्टॉक में अच्छा इसमें मूवमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है और मूवमेंट कैसी हो रही है इसकी। तो आप देखिए, पहले चेक कीजिए एक दो दिन, कोई जल्दी नहीं है, स्टॉक मार्केट कहीं भागे नहीं जा रहा है, बहुत टाइम मिलता है, चाहे ऊपर का बने चाहे नीचे का बने। सेल साइड में भी सेम आपको VWAP लगाना है। अगर कैंडल बनी है लाल वाली और उसके बीच से काटी है और उसके बाद दो तीन कैंडल अगर नीचे ही बन रही है तो आप ले सकते हो वहाँ से ट्रेड, फिर वहाँ से वो ज़रूर नीचे जाएगा और आपको अच्छा मुनाफा बना के देगा। तो ये सारे स्टॉक आप बिल्कुल वॉच कर सकते हो। और अगर आपको ये सारे स्टॉक नहीं पसंद है, आपको खुद से कुछ सर्च करनी है तो कैसे करोगे? पहले तो स्टॉक वो हाई बीटा होना चाहिए, मतलब मूवमेंट अच्छा देता हो वो, चाहे ऊपर का देता हो चाहे नीचे का, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें पैसा बनाना है, वो मूवमेंट अच्छा होना चाहिए, लिक्विडिटी वॉल्यूम उसमें अच्छे खासे होने चाहिए, ऐसा नहीं है बिल्कुल इलिक्विड स्टॉक हो। हालांकि जो लिक्विड स्टॉक होते हैं वो अपने आप हाई बीटा होते ही होते ज़्यादातर, ऐसा नहीं है। और ट्रेंडिंग स्टॉक भी ट्रेंडिंग होना चाहिए वो, और साथ में जो मार्केट है वो भी ट्रेंडिंग होना चाहिए। ऐसा नहीं है वो जो मार्केट है ऐसा साइडवेज चल रहा हो। जब भी मार्केट साइडवेज चल रहा हो तो स्टॉक भी फिर साइडवेज चलने लगते हैं, मैक्सिमम, सारे नहीं, मैक्सिमम स्टॉक फिर साइडवेज चलने लगते हैं। अगर किसी स्टॉक में उसके रिजल्ट्स आए हुए या फिर उस पर कोई बड़ी न्यूज़ आई है तो आप उसको उसको ट्रेड करना है तो आप बिल्कुल ये VWAP लगा के कर सकते हो। पहले आधे घंटे आराम से सेटल होने दीजिए मार्केट, उसके बाद लीजिए। चाहे या फिर निफ्टी में जैसे कोई न्यूज़ आ गई हो, जैसे अभी न्यूज़ आई थी फेड की रिसेंटली, उसके बाद फिर आज जो कल मार्केट है बहुत तेज़ भागा था। तो वैसे अगर कुछ भी आपको लगाना हो, या आप निफ्टी में भी लगा सकते हो, निफ्टी बैंक निफ्टी सब में आप VWAP लगा के बिल्कुल ट्रेड कर सकते हो। ऐसा नहीं सिर्फ ये स्टॉक के लिए।
मगर निफ्टी और बैंक निफ्टी में होता क्या है, उसमें जब तक कोई बड़ी न्यूज़ नहीं आती है तो फिर वो बड़ा मूव नहीं देता है, तो वहाँ पे उतना ज़्यादा फिर आपको फिर मौके मिलेंगे नहीं। इसलिए स्टॉक में कीजिए, स्पेसिफिक स्टॉक चुन लीजिए, तो उसमें ज़्यादा अच्छा रहता है ट्रेड करना। और जितने भी आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे, सारे एफ एन ओ के स्टॉक्स हैं। एफ एन ओ के स्टॉक्स में ज़्यादा लिक्विडिटी होते हैं, ज़्यादा हाई बीटा नेचर के होते हैं, तो वहाँ पे आपको मौके बहुत ज़्यादा मिलते हैं ट्रेड करने के लिए। इसलिए स्टॉक ऐसे ही चुनने हैं जो ये तीनों क्राइटेरिया पूरी करे, तो वहाँ से आपको मुनाफा होने के जो चांसेस है वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हंड्रेड परसेंट तो कोई भी क्लेम नहीं कर सकता, तो मैं भी नहीं कर सकता। तो चलिए ठीक है, अगर आपने कुछ भी नया सीखा हो या फिर आपको कुछ भी नया देखने को मिला हो इसमें, तो ज़रूर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें आप।